तो दोस्तो आज इस मूवी को हम explain करने जा रहे हैं उसका नाम है दबोव जो की release भी थी ये 2005 में और आज की इस मूवी में देखोगे आप एक ऐसे बुड़हू को जो एक 17 साल की लड़की को kidnap करके अपने साथ रख लेते हैं और उसके साथ शादी करना चाहते हैं जिसके बा करते हैं पर उससे पहले गुरू अगर अभी तक तुमने हमारे सेकेंड वाले चैनल को subscribe नहीं किया है तो क्या कर रहे हो यार उसका link नीचे description में दिया हुआ है ऐसी ही और भी जगड़ी तगड़ी मूवी के लिए उससे subscribe कर लेना तो मूवी स्टार्ट होती है और हमें कि दुनिया कभी देखी ही नहीं वो बस इस बोट में रहती है और यहाँ पर अपने भंसुरा नंदन की help करती है तो इसकी खुद की ही एक बोट है और वो टूरिस्ट को ला करके यहाँ पर उन्हें सफर कराता है खेर यहाँ तक तो हमें बढ़ाव ठरकी लगते हैं परन्त कि दुनों डर जाते हैं और उसे छोड़ देते हैं इसके बाद हमें पता चलता है कि अपनी मटरी भंसुरा नंदन के साथ पिछले 10 सालों से है और यहाँ पर अभी तक भंसुरा नंदन ने एक बार भी उससे टच नहीं किया बलकि वो तो वेट कर रहा है उससे टच करने के एक्शली दोस्तों अपना जो भंसुरा नंदन है उसने डिसाइड के है कि पहले वो मटरी के साथ शादी करेगा फिर उससे टच करेगा और अभी मटरी 18 की हुई नहीं है इसलिए उसने मटरी को अभी तक बिल्कुल प्योर रखा है और वो हो जाएगी 18 की अगले ही महीने वे हमारी तो दुपहर में नहाने में फटी बड़ी है और ये उसको रात में नहीं लाते है खैर नहाने भाने के बाद वो उसे म्यूजिक भी सुनाते है खैर ऐसे गरते गरते जिन्देगी किसी तरह से कटिच रही थी परंतु एक दिन हम देखते हैं कि एक बंदा जिसका नाम थेपला मारतंडे है वो एक दिन चाचा के साथ आता है उनकी बोट पर सफर करने के लिए मतलब घूमने के लिए और यहीं पर गुरू थेपला मारतंडे की नजरे ठकराती है अपने मटरी के साथ जिसके बाद दोनों के ही आँखों से इशारे हो गए ये उनके और वो करके अत्यादिक आश्चर चेकित हो जाती है क्योंकि हाला की दिदी रहती तो इस सब्वें 2022 में ही है परन्तु उनका ग्यान पुरा पासाल काल का है क्योंकि उन्हें कभी इस सब चीजों से इंट्रिद्यूस कराये ही नहीं कि आज से पहले तो यी चीज उन्हें काफे ज़ पहली बार कोई सच में रियल सॉंग सुना है तो उसे बहुत ज़्यादा अच्छा लगने लगता है तो वो मारू की बात पर घंटा ध्यान नहीं देती खैर इसके बाद इनका जो गुटरू है थोड़ा बहुत चलता है और कुस देर के बात रात हो जाती है सभी लोग सोने अगले दिन डैड सिस बारे में पूछता है जिस पर उसके डैड अपनी मठरी की सारी कहानी उसे सुना देते हैं मठरी के साथ ये सब कुछ हो रहा है ये सुनकर के उससे बहुत ज़्यादा दोख होता है परंतु वो कर भी गया सकता था जिसके बाद वो अपने डैड के प्रमीन में पटक देते हैं और यहाँ पर हम देख बाद हैं कि पहली बार अपनी मठरी उसे नाराज हो जाती है जिसके बाद रात में जब वो उसे नहला रहे थे तो यहाँ पर भी वो अपना गुस्ता दिखाती है खैर भंसवड़न अंदन उससे मनाने के लिए एक नेकल अर्थात अपना मारू जो की वापस चलाया है अपनी मठरी की याद में और यहाँ पर अपनी मठरी भी आशिक को देख करके बहुत जादा खुश हो जाती है जिसके बाद वो तुनों कुछ बाते बाते करते हैं और अपनी मठरी उससे इस बार गिफ्ट की रूप में एक अर्थात डमरू देगर के शायद वो यह बताना चाती थी कि बाबू बजा दो आई मीन डमरू को बजा दो खैर यहाँ पर यह लोग जब अपने गप्पे लडा रहे थे और भंसोड़ा नंदन जब उससे इस तरह से गप्पे लडाते भी देखता है तो भाई जब उसका स सकल सड़े हुए करेले चैसी हो जाती है परन्तु वो खास कुछ कहता नहीं जिसके बाद हम देखते हैं कि जब रात में सो रहा था तो उसने नोटिस किया कि मटरी वहाँ पर नहीं है और उससे ढूंटे ढूंटे वो पहुचा सीधा अपने मारू के पास यहाँ पर वो और मारू आपस में गुटूर्गू कर रहे थे जिसे अपना भंसर अनंदन देख लेता है और गुस्से में उसे उठागर के रातो रात ही दूसरे कोने पर छोड़ कर आता है खैर इसक में चोट खाया हूँ अपना आशिक माह से चला तो जाता है परन्तो भहिया जी एक बार ज मारू प्रच्धू कर लेते हैं और उसे अपने साथ ही सोने के लए कैते हैं या पर अपनी मठ्री को ये बात बिलकुल भी पसंदद हमाति और इस बात के लिए वो बढ़ों को थप्रिया भी देती है परन्तु बेसरम आदमी उससे जात का घंटा फरक हिच नहीं पड़ता अगले दिन हम देखते हैं कि अपना जो मारू है वो एक पोस्टर को लेकर के अपने साथ में आया दोस्तो उस पोस्टर में अपनी मठरी की 10 साल पहले की गुमशुदगी की खबर थी एक्चली दोस्तो जो बढ़ों है ये मठरी को 10 सालों पहले कहीं से उठा कर लाए थे और आज तक मठरी को उन्होंने ये बात बताई नहीं है खर जब मठरी को ये पता चलता है तो वो डिसाइड करती है कि वो अपने बाबू अठाद अपने मारू के साथ ही जाएगी परन्तो बंसुरा नंदन उन्हें जाने दे तब न वो तो हर बार की तरह तीर उठा लेते हैं और होगने लग जाते हैं लेकिन इस बार नहीं क्योंकि इस बार लैला भी प्रेम में पढ़ चुकी है जिस बज़े से वो तीर के सामने आ जाती हैं और बंसुरा नंदन एक बार निशाना लगाते लगाते फिर चूप जाते हैं इस बार से अपना बंसुरा नंदन काफी जादा दुखी होता है और उसने जो भी तैयारिया की थी मठरी के साथ शादी करने की वो सब कुछ वो तोड़ फूर देता है जिसके अगले ही दिन हम देखते हैं अपनी मठरी अपने मारू के साथ एक नाओ में बैट करके वहाँ से 9-11 होने का प्लैन करती हैं परन्तु जाते जाते उसने नोटिस किया कि जो बढ़व है वो पूरी बोट में कहीं दिखी नहीं रहें और यहाँ पर हम देखते हैं कि बढ़व एक कोपचे में बैठे हुए थे काफी ज़्यादा दुखी हतास और निराश और जैसे ही ये लोग वहाँ से निकलते हैं हम देखते हैं कि इनकी नाओ हलकी सी स्टक हो जाती है क्योंकि बढ़व ने उस नाओ की रस्टी को अपने गले में बांध लिया था मठ्री को रियलाइज हो जाता है कि बढ़व कुछ ना कुछ गलत कर रहे हैं तो वो जल्दी से नाओ को रोकती है और वापस चली आती है अपनी बोट में मठ्री ने बढ़व के अंदर अपने इस गहरे प्रेम को देख करके उसके साथ जाने का निंडा छोड़ दिया है और वो बढ़व के शाधी शाधी करेगी यहापर अपना मारू भी जब इतना गहरा प्रेम देखता है तो वो भी एक कदम पीछे हो जाता है जिसके बाद य दुनों एक दूसरे को तैयार करते हैं और फाइनली यह दोनों शाधी भी कर लेते हैं शाधी करने के पस्छा जो अपना बढ़व है वो फिर से अपने फटी आवाज में गाना गाने लगता है लेकिन अगले ही सीन में हम यह क्या देख रहा है बढ़व गाना गाने के पर अपना मारू भी आ जाता है और उसे ऐसी कंडिशन में देख करके गले लगा लेता है जिसके बाद हम देखते हैं वो अपना तीर बाहर निकालती है और फाइनली ये दोनों दो जिस्व एक जान हो जाते हैं जिसके साथ ही ये मूवी यहीं पर एंड हो गई दोस्तों मूवी आपको कैसे लेगी है हमें नीचे कॉमेंट करके ज़रूर बजाना ऐसी ही और भी ज़्यादा इंट्रेसिंग टापटप वाली मूवी इसको देखने के लिए हमारे सेकेंड चैनल को भी सब्क्राइब कर लीजे हैं उससे बात पगरा करना चाहते हैं या फिर